Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस क्वेश्चन में हमारे पास दिया हुआ है कि cryoscopic constant of water 1.86 kelvin kg per mole है, मतलब हमारे पास के एफ की वैल्यू दी हुई है। और क्या कहा जा रहा है कि एक 0.01 molal acetic acid का सॉल्यूशन है जो कि प्रोड्यूस करता है एक depression of 0.0194 degree Celsius in the freezing point. ठीक है, मतलब freezing point of water जो है वो घटा करके वो 0.0194 डिग्री सेल्सियस कर देता है जब उसको हम, अ, वाटर के साथ में ऐड करते हैं acetic acid को। कहा जा रहा है कि बताइए डिग्री ऑफ dissociation क्या होगा उस acetic acid का। तो आइए देखते हैं इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो हमारे पास के एफ दिया हुआ है, cryoscopic constant, वो कितना है 1.86 केल्विन के जी पर मोल। ठीक है, ये हमारे पास दिया हुआ है। और क्या है तो मोलैलिटी हमें दिया हुआ है acetic acid का 0.01। ठीक है, अब हम इसको यूज़ करके क्या निकाल सकते हैं, डेल्टा टी एफ लिख सकते हैं। तो डेल्टा टी एफ जो होता है वो क्या होता है, I into K F into M होता है, क्योंकि यहाँ पे डिग्री ऑफ dissociation मतलब यहाँ पर कुछ एसोसिएशन या dissociation हो रहा है तो हम एबनॉर्मल, अ, हमारे पास कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी आएगी, तो इस कारण से हम वेंट हॉफ फैक्टर आई को यूज़ करते हैं यहाँ पे। ठीक है, हमारे पास डेल्टा टी एफ भी गिवन है, वो कितना है, this is 0.0194 degree Celsius, ये हमारे पास डेल्टा टी एफ दिया हुआ है। तो अब इसमें पुट करते हैं और पता करते हैं कि आई की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी। ठीक है, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं आई क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा delta T F upon K F into M. तो डेल्टा टी एफ की वैल्यू क्या है, 0.0194 है। ठीक है, ये हमारे पास डेल्टा टी एफ है अपॉन के एफ कितना है, तो 1.86 के एफ है और मोलैलिटी 0.01 है। तो इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो आई की वैल्यू आ जाती है हमारे पास 1.043। ये क्या आ गया है, ये हमारा वेंट हॉफ फैक्टर का वैल्यू आ गया है 1.043। ये जो है ये हमारा वेंट हॉफ फैक्टर आया है। तो अब हम इसको यूज़ करके क्या निकालेंगे, अब हमको डिग्री ऑफ dissociation निकालना है। तो डिग्री ऑफ dissociation क्या होता है, तो पहले बता दूँ आपको कि acetic acid है वो तो वो वाटर में जाके किस प्रकार से डिसोसिएट होगा। ऑल्दो ये एक वीक एसिड होता है तो उतना ज़्यादा डिसोसिएट नहीं करता है, फिर भी जो भी थोड़ा बहुत डिसोसिएट होगा वो हम देखते हैं कैसे हो रहा होगा। तो C H three C O minus plus H plus के फॉर्म में ये डिसोसिएट होगा। ठीक है, तो इनिशियली अगर मैं मान लूँ कि हमने 1 मोल लिया हुआ है इसका, तो इनिशियली ये दोनों ज़ीरो होंगे, लेकिन इक्विलिब्रियम पे क्या हो चुका होगा, तो इक्विलिब्रियम पे ये 1 माइनस अल्फा से टूट चुका होगा और ये कुछ अल्फा और ये भी कुछ अल्फा बना होगा। तो अगर हम टोटल मोल्स की बात करें इक्विलिब्रियम पे, तो कितना है टोटल मोल्स इक्विलिब्रियम पे, तो that will be 1 minus alpha plus alpha plus alpha, यानी कि 1 प्लस अल्फा जो होगा वो हमारा टोटल मोल्स एट इक्विलिब्रियम आ जाएगा। तो इसको यूज़ करके अगर हम वेंट हॉफ फैक्टर लिखना चाहें तो वो क्या होता है, तो वो होता है total moles at equilibrium upon initial mole. ठीक है, यही हमारे पास फॉर्मूला होता है। तो हम इसको 1 प्लस अल्फा जो कि टोटल मोल्स है इक्विलिब्रियम पे अपॉन इनिशियल मोल जो कि 1 है हमारा, वो लिख सकते हैं। तो ये क्या आ जाएगा, 1 प्लस अल्फा आ जाएगा और आई की वैल्यू यहाँ हमने देखी है कितना है, ये 1.043 आया है। तो इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो अल्फा की वैल्यू आ जाती है zero point ज़ीरो फोर थ्री, ये हमारे पास अल्फ़ा की वैल्यू आ जाती है। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि हमारा जो डिग्री ऑफ dissociation है वो कितना है, तो डिग्री ऑफ dissociation हमारे पास 0.043 है। इसका मतलब बी ऑप्शन जो होगा वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। Thank you.